नमस्कार बच्चों, इस वीडियो लेक्चर में हम लोग डिस्कस करेंगे क्लास टेंथ के मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस। और जो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस होने वाले हैं ये Economics के होंगे और चैप्टर का नाम है globalisation and the Indian economy. और ये जो क्वेश्चंस हैं ये सारे बोर्ड एग्जामिनेशंस और कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन जितने भी आप देते हैं उसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होने वाले हैं। तो चलिए फर्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन में कहा गया है when did India and Pakistan became independent. तो इंडिया और पाकिस्तान को इंडिपेंडेंस कब मिली थी? तो बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, 1947 में मिली है, ठीक है। और किससे मिली है? ब्रिटिश से मिली है। नेक्स्ट पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर टू में कहा गया people of China was established in. तो देखिए people of Republic of China जो है एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्टी है, ठीक है। अब ये पीपल रिपब्लिक ऑफ चाइना जो है ये कब इस्टेब्लिश हुई थी, किसने इस्टेब्लिश करी थी? तो 1949 में इस्टेब्लिश हुई थी। और किसने इस्टेब्लिश किया था इसको? तो माओ ज़ेडोंग, आप लोग ने माओवादी सुना होगा, तो माओ ज़ेडोंग जो है उन्हीं के ही जो ये कह सकते हैं कि उन्हीं की बातें थी, उन्हीं के जो ये कह सकते हैं आइडियल्स थे, उन्हीं की आइडियल्स को फॉलो किया गया, तो एक चीज़ बनी जिसको कहते हैं माओइज्म, ठीक है। तो ये चेयरमैन थे, इन्होंने ही कहीं ना कहीं इस पार्टी को फॉर्म किया था, चेयरमैन थे। और इस पार्टी का नाम अगर देखेंगे तो कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया, मतलब इन्होंने जो पार्टी फॉर्म करी थी उसका नाम क्या था? कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया तो नहीं कहेंगे, कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ क्या कहेंगे? चाइना कहेंगे, ठीक है। तो कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना। तो चाइना का फॉर्मेशन कब हुआ है? तो चाइना का फॉर्मेशन हुआ है 1949 में। चाइना पार्टी का नहीं, पीपल रिपब्लिक ऑफ चाइना मतलब चाइना का फॉर्मेशन कब है, पार्टी का नहीं। नेक्स्ट पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर थ्री कह रहा है China announced its first first five year plan in. तो देखिए चाइना ने अपना फर्स्ट फाइव ईयर प्लान कब अनाउंस किया था ये आपको यहाँ पर बताना है। तो अनाउंस किया था 1953 में, ठीक है। और किस चीज़ पे फोकस किया था कि जो फॉरेन गुड्स आ रहे थे, फॉरेन गुड्स का इंपोर्ट हो रहा था, उसको मतलब जो इनकी पॉलिसी थी उसको कम करना, और साथ ही साथ हैवी इंडस्ट्रीज पे मेनली फोकस किया गया था। तो हैवी इंडस्ट्रीज पे मेन फोकस था, ठीक है। ये चीज़ आप लोग को पता होनी चाहिए। नेक्स्ट पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्थ कह रहा है China has dash largest GDP. तो जीडीपी के टर्म्स में अगर आप देखेंगे तो चाइना की कौन से नंबर पे सबसे बड़ी जीडीपी है? तो पहले यूएस की है और दूसरे पे जो है चाइना की है, तो इसमें सेकंड हो जाएगा। अच्छा, इंडिया की अगर पूछी जाए कि इंडिया की जीडीपी किस नंबर पे है इस समय, तो फिफ्थ नंबर पे है। 2023 के शुरुआत में अगर आप देखेंगे, 2023 की बात हो रही है, तो इंडिया कौन से नंबर पे है? फिफ्थ नंबर पे है जीडीपी के टर्म्स में। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ पे आते हैं, what when was the great leap forward campaign initiated in India. तो देखिए ग्रेट लीप फॉरवर्ड नाम की जो कैंपेन है वो मेनली इंडस्ट्रियलाइजेशन को बढ़ाने के लिए, किसको बढ़ाने के लिए? इंडस्ट्रियलाइजेशन को बढ़ाने के लिए चाइना में स्टार्ट करी गई थी। अब बताना है कब स्टार्ट करी गई थी, इस चीज को बताना है। तो ये स्टार्ट करी गई थी 1958 में, ठीक है। नेक्स्ट पे आते हैं, next question, question number six है। इसमें कहा गया dash is a geographical region that has economic laws different from a country's typical economic law. तो देखिए एक, एक ऐसा रीजन है इनमें से जिसमें अगर आप देखेंगे तो जितने भी इकोनॉमिक लॉज होते हैं वो कंट्री के इकोनॉमिक लॉज से थोड़े से अलग होते हैं। तो इसको कहते हैं स्पेशल इकोनॉमिक जोन। तो एस ई जेड मतलब है स्पेशल, ठीक है, इकोनॉमिक इकोनॉमिक जोन, ठीक है, तो इसको कहा जाता है स्पेशल इकोनॉमिक जोन। नेक्स्ट पे आते हैं, सेवेंथ क्वेश्चन कह रहा है when was one child norm introduced in India, China. तो चाइना में आपको पता होगा वन चाइल्ड पॉलिसी है। अब इसको कब इंट्रोड्यूस किया था? इसको अप्रॉक्सीमेटली 1979 में, अ, इंट्रोड्यूस किया गया था, तो इसीलिए इसको कहेंगे लेट नाइनटीन एटीज़। नेक्स्ट पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर एट्थ में कहा गया what was the alternative name of first five year plan in 1956 of Pakistan. तो देखिए 1956 पाकिस्तान में अगर देखेंगे, पाकिस्तान के 1956 में जो first year five, five year plan आया था उसका नाम और क्या था, तो इसको कहते थे मीडियम टर्म प्लान, ठीक है। तो मीडियम टर्म प्लान भी इसको कहा गया जो फर्स्ट फाइव ईयर प्लान था, और ये कब आया था, 1956 में आया था। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ पे आते हैं। नाइन्थ में कहा गया dash includes quantitative aspect of per capita, मतलब आपको बताना है इनमें से ऐसा क्या है जिसमें पर कैपिटा भी इंक्लूडेड है, ठीक है, उसकी क्वांटिटी क्या है, मतलब किसी भी कंट्री का पर कैपिटा क्या है वो इंक्लूडेड है, जीडीपी इंक्लूडेड है, और साथ ही साथ अगर देखा जाए तो हेल्थ और education भी इंक्लूडेड है। तो ये जो इंडेक्स है ये कौन सी इंडेक्स के बारे में बात हो रही है, तो इसको कहते हैं ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स। तो एचडीआई का मतलब है ह्यूमन, ठीक है, डेवलपमेंट इंडेक्स है। नेक्स्ट पे आते हैं, अगला सवाल देखते हैं। अगले सवाल में देखिए क्या कहा गया, क्वेश्चन नंबर टेंथ है, human development index measure dash of economy. तो ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स जो है वो इकोनॉमी का क्या मेजर करती है, ठीक है, मेजर क्या चीज़ इकोनॉमी को मेजर करेगी, तो क्वालिटी ऑफ लाइफ को मेनली वो मेजर करती है इकोनॉमी में, ठीक है, कि मतलब जो लोग रहते हैं उनकी क्वालिटी ऑफ लाइफ क्या है। नेक्स्ट पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 11 देखेंगे, India is not a member of which of the following economic grouping. तो कौन से ग्रुप का ये इंडिया मेंबर नहीं है, तो सार्क का मेंबर है, ब्रिक्स का मेंबर है, जी ट्वेंटी का मेंबर है, जी सेवन का मेंबर नहीं है। नेक्स्ट पे आते हैं, next question, question number twelfth है, the main aim of great leap forward GLF in China was to ensure rapid increase of. तो देखिए ग्रेट लीप फॉरवर्ड का भी हमने बताया था क्यों इंक्रीज किया गया, क्यों इसको लाया गया था, तो मेनली इंडस्ट्रियलाइजेशन को, इंडस्ट्रीज को बढ़ाने के लिए लाया गया था। क्वेश्चन नंबर 13 पे आते हैं, introduction of economic reform in China took place in the year. तो देखिए इकोनॉमिक रिफॉर्म जो चाइना में स्टार्ट हुआ था वो किस ईयर में स्टार्ट हुआ था ये बताना है, तो ये स्टार्ट हुआ था 1978 में। नेक्स्ट पे आते हैं, फोर्टीन क्वेश्चन में कहा गया which of the following country adopted one child policy as a measure to control population. तो पॉपुलेशन को कंट्रोल करने के लिए वन चाइल्ड पॉलिसी किस कंट्री ने स्टार्ट करी थी, तो चाइना ने स्टार्ट करी थी, ठीक है। और मैक्सिमम अगर पॉपुलेशन देखिए इस समय चाइना की है और दूसरे नंबर पे कौन है, इंडिया है, ठीक है। नेक्स्ट पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 15 क्या कह रहा है, 15 में कहा गया great proletarian introduced under the leadership of cultural revolution was. तो देखिए जो कल्चरल रिवोल्यूशन स्टार्ट हुई थी चाइना में वो मेनली किसने स्टार्ट करी थी, तो वो स्टार्ट करी थी माओ जेडोंग ने, ठीक है। नेक्स्ट पे आते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, क्वेश्चन नंबर 16 है, GLF with respect to People Republic of China refer to as. तो जीएलएफ का फुल फॉर्म क्या होता है, तो ये बताया था ग्रेट लीप फॉरवर्ड होता है, तो यहाँ पर सी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट पे आते हैं, सेवनटीन क्वेश्चन में कहा गया dash is the largest democracy of the world. तो वर्ल्ड में अगर सबसे बड़ी डेमोक्रेसी पूछी जाए तो वो कोई और नहीं, वो कौन है, अपना प्यारा भारत है, मतलब वो इंडिया है।
नेक्स्ट पे आते हैं, एटीन क्वेश्चन में कहा गया अ कंपनी दैट ओन्स और control production in more than one nation, ठीक है। तो ऐसी कंपनी जो एक से ज़्यादा नेशन में अपने प्रोडक्शन को कंट्रोल करती है या ओन करती है उसको कहते हैं एमएनसी, ठीक है। एमएनसी का मतलब होता है मल्टीनेशनल कंपनी, ठीक है, मल्टीनेशनल कंपनी, ठीक है, याद रखिएगा एमएनसी क्या होती है। नेक्स्ट पे आते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन में कहा गया, क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है, the money that is spend to buy asset. तो देखिए एसेट को खरीदने के लिए जैसे लैंड हो गया, बिल्डिंग हो गई, मशीन्स हो गई, और भी कई सारे इक्विपमेंट हो गए, तो इसको खरीदने के लिए जो मनी होती है जो खर्च करी जाती है उसको क्या कहते हैं, उस मनी को कहेंगे हम लोग इन्वेस्टमेंट कहेंगे, ठीक है। लास्ट क्वेश्चन देखते हैं, इसमें कहा गया at present the countries dash countries of the world are currently member of WTO. तो डब्ल्यूटीओ में इसमें कितने मेंबर्स हैं, टोटल मेंबर कंट्रीज कितनी हैं, तो ये है 164। चलिए कमेंट बॉक्स में आप लिख के बताइएगा कि डब्ल्यूटीओ जो है वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन है, इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर स्थित है, ठीक है। हेडक्वार्टर आप बताइएगा डब्ल्यूटीओ का कहाँ पर है, तो इसको आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर मेंशन करिएगा। और इस तरीके से हमारे कुछ क्वेश्चंस थे जो अभी हम लोग ने डिस्कस किए। इसके अलावा और भी कई सारे क्वेश्चंस हैं जिसको आप लोग प्लेलिस्ट में जा सकते हैं देख के, देखने के लिए और अपने चैप्टर को और अच्छे से रिवाइज कर सकते हैं, और सारे के सारे चैप्टर्स के एमसीक्यूज वहाँ पर प्रोवाइड कर दिए गए हैं। तो अभी के लिए फिलहाल हम लोग इतना ही रखते हैं, बाकी के और भी वीडियोस जो होंगे वो एज सुन एज पॉसिबल आपको दे दिए जाएंगे प्लेलिस्ट में ही। तो अभी के लिए फिलहाल इतना ही। Thank you very much, good bye, जय हिंद।